Hello my dear students, आज हम पढ़ेंगे हमारी English NCRT Honey Suckle का poem Vocation वोकेशन का क्या मतलब होता है? वो काम जिससे कि हम अपना living चलाते हैं नौकरी या occupation या business या जो भी हम करते हैं पैसे कमाने के लिए उसे हम कहते हैं vocation ठीक है? चल यह poem लिखी है रभींद रना टेगोर जी ने जिन्होंने हमारा National Anthem भी लिखा है तो it's a very interesting poem, आये शुरू करते हैं When the gong sounds 10 in the morning and I walk to school by our lane gong का मतलब क्या होता है? जैसे घंटा बचता है ना? दस का घंटा बचा तो यह इनका कहना है कि एक school going बच्चा है जो यह poem सुना रहा है, बोल रहा है तो इनका कहना है कि जैसे ही दस का घंटा बचता है मैं अपने school के लिए निकल जाता हूँ अपनी गली से ठीक है? lane मतलब गली everyday I meet the hawker crying एक hawker, hawker क्या होता है जो समान बेशते है न? साड़क पर ठेला लगाते है या जो चलते फिरते समान बेशते है उन्हें hawker कहते है तो कहते है everyday I meet the hawker crying crying मतलब चिला-चिला के बुलाता है, समान बेशता है, क्या कहता है? bangles crystal bangles चूडियां काच की चूडियां ठीक है काच ही चूडियां वाला एक hawker है उसको ये देख से है और सोचते हैं there is nothing to hurry him on इसको कहीं जाने की कोई जल्दी नहीं है there is no road he must take कहीं जाना इसके लिए जरूरी नहीं है जहां मन करता है वहां जाता है no place सुषता है I wish I were a hawker सुषता है काच मैं भी एक hawker होता spending my day in the road crying bangles crystal bangles मैं भी सालकों पर इसी तरीके से चिला चिला करके चूडिया बेशता की bangles crystal bangles when at four in the afternoon I come back from the school चार बजे दुपहर में जब स्कूल से वापस आते हैं I can see through the gate of that house the gardener digging the ground तो किसी घर की gate में देखते हैं वहाँ पर एक gardener यानी माली काम कर रहा होता है जमीन खोता है gardener का काम क्या है plants लगाना plants कैसे लगाएंगे पहले जमीन खो देंगे plant लगाएंगे वहाँ पर वापस मिठी डालेंगे पानी डालेंगे तो उसका यही काम है तो यह देखते हैं कि यह gardener है जो अकसर उसे जमीन खोता हुआ दिखाई परता था he does what he likes with his spade अपनी spade यानी कि जो कुदाल होती है जिससे खुदाई करते हैं उससे वो जो मन करता है करता है he soils his clothes soils का क्या मतलब है soils का मतलब होता है गंदे करना to get dirty ठीक है कपड़े गंदे करता है with dust nobody takes him to task उसके बाद क्या होता है जैसे बच्चे छोटे होते हैं जब वो घर पे कोई कपड़े गंदे कर देते हैं तो अकसर उनकी मम्या कहती है चलो यह काम करो अब तो punishment के लिए उनसे कोई काम करवाया जाता है तो वही कह रहे है कि यह चाहिए कितने भी कपड़े गंदे कर ले इनको तो कोई punishment नहीं मिलती है if he gets baked in the sun or gets wet baked in the sun मतलब इतनी धूप होती है उसमें वो चाहे वो baked हो जाए यानि कि उसको खुब गर्मी लग जाए तब भी कोई उसे कुछ नहीं कहता और बारिश में भीगे तो भी कोई नहीं कुछ कहता I wish I were a gardener आप इनको रखता है कि मैं एक gardener होता तो कितना अच्छा होता digging away at the garden with nobody to stop me from digging और मैं भी खुदाई करता और कोई मुझे रोग नहीं सकता था ठीके ना तो just as it gets dark in the evening and my mother sends me to bed जैसी रारात होती है मम्मी सोने के लिए भेज देती है उसके बाद क्या देखते हैं यह देखते हैं I can see through my open window the watchman walking up and down खुली हुई window से बाहर यह देखते हैं the watchman है walking up and down यानि की चकर काट रहा है गली के the lane is dark and lonely and the street lamps यह कह रहे हैं कि जो गली है वो बिलकुल dark है अधेरा है lonely यानि के कोई रात में थोड़ी निकलता है सब लोग घर में rest करते है watchman ध्यान देते हैं तो dark and lonely and the street lamp stands like a giant with one red eye in its head और जो street lamp है वो ऐसे खड़ा है कि लगता है कोई giant giant मने कोई monster, कोई भूत, राक्षस खड़ा हुआ है जिसकी सिर्फ one red eye है in its head यानि कि जहां पर उसकी red color की जो बल जल रहा है उसको वो compare कर रहे हैं एक giant की या राक्षस की आँख से कि उसके पास एक आँख है red color की लिए दमाँ चमकती है उसकी the watchman swings his lantern उसके हाथ में क्या है lantern lantern मतलब लाल टेन ठीक है उसको swing चलते चलते वो उसको swing कर रहे हैं हिला रहे है and walks with his shadow at his side और उनके साथ क्या चल रही है उनकी अपनी shadow क्योंकि light का source है पास में वो जो lantern है उससे उनकी shadow जो पढ़ रही है वो साथ ही साथ चल रही है and never once goes to bed in his life और ऐसा लगता है कि कभी सोने के लिए कोई नहीं कहता होगा कि जल्दी सोजो जल्दी सोजो कि यह तो मज़े से जग रहे अब इनको क्या लगता है poet को कि I wish I were a watchman अब इनको लगता है कि क्या काश में watchman ही होता walking the street all night सारी रात सबक पे अराम से गुमता chasing the shadows with my lantern और जितनी और shadows है उनको यह निकि shadow मतलब shadow किसी इंसान की है किसी चीज की आई की उसको मैं भगा दूँगा अपनी lantern से ठीक है चलो यह हो गए हमारी poem now let us see the question answers सबसे पहले हम क्या करते है सबसे पहले हम word meanings करते है vocation, career या occupation hawker, seller, chasing run after chasing मतलब तोड़ना किसी चीज के पीछे किसी चीज को follow करना अब अगर हम sentences देखे vocation, never choose a vocation just because it looks easy कोई भी काम इसले नहीं opt करना चाहिए क्योंकि हमें easy लग रहा है, हमें interest हो तो ही हमें कोई भी काम करना चाहिए chasing, the hunter was chasing the fox आपके दिमाग में कोई अच्छा sentence है आप हो भी बना सकते है coming on to the question answers, who is the speaker in the poem, who are the people the speaker meets, what are they doing, the speaker of the poem is a school going child, every day he happens to meet the hawker who sells bangles, the gardener there is a small edit here gardener that's it, the gardener who takes the garden sorry again there is an edit it over here, takes nahin hai, digs the garden, who digs the garden and a watchman who keeps a close watch on the streets the whole night, tick next question what wishes did the child in the poem make why does the child want to be a hawker, gardener or a watchman the child in the poem wants to be a hawker, a gardener and a watchman when he looks at the hawker he wishes he could also spend his day on the road selling bangles he feels that there is no hurry for the hawker no place he must go and no fixed time when he must come home so his hawker becomes a hawker then what does the child want to be a hawker next he wishes to be a gardener a gardener a gardener a gardener because a gardener a gardener a gardener a gardener does what he likes with his spade he soils his clothes with the dust nobody scolds him if he gets baked in the sun or gets wet therefore if the little child was a gardener nobody would stop him from digging finally he sees the watchman and wants to be like the watchman so that he could walk through the dark and lonely streets all night with his lantern and chasing and chase shadows and chase shadows now the third question is from the way the child envies the hawker the gardener and the watchman we can guess that there are many things the child has to do and some must not do and some must not do make a list of do's and don'ts for the child the child the child must the child must not the child must not do get his clothes dirty in the dust waste time be ill mannered or rude in behaviour get baked in the sun or wet in the rain walk on dark and lonely streets at night okay so here we come to the end of the question answers for the poem vocation or i hope poem aapko aachhi laghi hooghi agar aachhi laghi hai explanation aapko pasand aaja hai to video ko like kejiega channel ko subscribe kejiega or friends ke saath share kariega take care my dear students till see you in the next class till then bye bye okay